अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अगर वीडियो सचेशन के लिए नीचे कमेंट में लिखे और अगर आप नए हो मेरे चानल पर तो मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करिए इससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा फ्रेस ओफिस एक ऐसी जगह है जहां घर के बाद आप आपका काफी समय बिचाते हैं आपका ओफिस एक टेबल स्पेस का हो सकता है या फिर कुछ कमरों का या फिर बड़ा कॉपरेट ओफिस आपका ओफिस अगर वासू के नियम अनुसार होता है तो इससे आपको काफी बेनेफिट्स मिलते हैं ओफिस में काफी चीजों का महत्वर होता है जिसे की ओनर का कैबिन, रिसेप्शन एरिया, कैंटीन, कॉन्फरेंस, रूम और अलगलग डिपार्टमेंट्स ये सारी चीजे अगर सही अगर अवतिया है तो आपकी ओफिस की पौजिटिविटि बढ़ जाती है इसलिए इस फीडियो में हम जाने के वासू शास्तर के इनसर ओफिस के किस दिशा में क्या होना चाहिए और ओफिस के लिए वासु टिप्स सबसे पहले हम Office के अनग लग दिशाओं में क्या होना चाहिए यह जांते हैं फ्रेस वासुषास्त्र में 5 elements यानि के 5 तवो का बहुत मात्व है 5 elements आपके property में subdirections यानि की विदिशाओं में पाई जाते हैं 5 elements को detail में मैंने अपने previous video में explain क्या हैं ऐसे लिए आपके प्रोपर्टि में रहते हैं तो इस से आपके उबर में प्रगति होती है इसलिए आपके यह कोशिश होनी चाहिए कि 5 आपके office में balance में रहें प्रस वासुशासर के अनुसार North East में water यानि की जल तत्व पाया जाता है और North East को हमेशा हलका और खुलावा होना चाहिए और अगर North East आपके property में balance में है तो इससे आपके business में fast progress होती है इसलिए North East direction में entrance, reception area, waiting lobby, पूजा खर और पानी पीने का provision होना चाहिए North का direction ये कुबेर का direction है जो धन के देवता है इसलिए office में सारे finance, accounts और billing से related transaction नौट के direction में होने चाहिए East का direction ये सूरिया यानि की sun का direction है और अगर आपके office में आपका administrative department East के direction में होता है तो इससे आपको अच्छा result मिलता है इसलिए South East यानि की अगरी कोण में अगर अगनी तत्व बैलेंस में रहता है तो इससे आपके business के growth के rate में तेजी आती है इसलिए South East direction में सारे electricity से related चीज़े, canteen और boundary area होना चाहिए Purchase और Research और Development Department को South East direction में अच्छा मना चाहता है Friends, North West direction में air element पाया जाता है जो communication और new ideas को promote करता है इसलिए अगर North West direction आपके property में balance में रहता है तो इससे आपके साथ काम करने वाले लोगों के बीच में आपसी तानमेल अच्छा रहता है जिससे team spirit बढ़ती है और इसका अच्छा result काम पर दिखाए देता है इसलिए North West direction में sales, marketing और dispatch department होना चाहिए Conference room, toilet block, waiting lobby और parking area को भी North West direction में अच्छा मना जाता है Friends, South West direction में air element यानि की प्रिथ्वी तत्वाब आया जाता है जो हर चीज को स्रिता यानि की stability प्रदार करता है इसलिए business head या फिर ऐसे वेक्ति जो office के सारी decision लेते हो उनका cabin South West direction में होना चाहिए और उन्हें North East के direction में face करके काम करना है South West direction से उनके विचारों में स्रिता आती है और North East में जो positive energies होते हैं वो उन्हें proper decision लेने में help करते है ओफिस के second और third position या फिर rank वाले व्योक्तियों का cabin South और West direction में होना चाहिए प्रेस ओफिस में ब्रह्मस्तान हमेशा खुलावा होना चाहिए अगर खुलावा रखना possible नहीं है तो at least उसे हलका रखे प्रेस ओफिस entrance के immediate area में आपको heavy furnitures avoid करना है इस area को आपको खुला रखना है ताकि energy के flow में बाधा ना आए ओफिस के north के direction में आपको light storage करना है और south के direction में heavy storage सारे important documents आपको office के southwest direction में रखना है ओफिस में proper light और ventilation होना जरूरी है ओफिस में काम करने वाले सारे लोगों को north या फिर east के direction में face करके काम करना है इससे उनकी काम करने के efficiency increase होती है और आखिर में office का atmosphere healthy और cooperative होना चाहिए ना कि competitive फ्रेंस ये कुछ simple वास्तुर tips है office की energies को balance करने के लिए आशा करती हों कि ये वीडियो आपको पसंदाया हो तब तक के लिए शुप वास्तु and happy living होना हुटी होना हो होना हुटी हुटी होना हुटी हुटीन